दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश में जो vacancy निकली है police की, सब इंस्पेक्टर, जिसे आप दारोगा बोला जाता था, ठीक है ना। दारो <coughs> दारोगा जो है आज़ादी के पहले का नाम था, तो उसी के vacancy आई, उस पर हम डिटेल में बात करने वाले हैं। तो आइए जानते हैं। देखिए सबसे पहले हम जानते हैं डेट, यानी कि क्या क्या इंपॉर्टेंट तिथियां हैं। और देखिए सबसे पहले हम जान लेते हैं डेट, यानी कि महत्वपूर्ण तिथियां। तो देखिए आवेदन आप कब से कर सकते हैं? आवेदन आप एक अप्रैल से स्टार्टिंग होगी। कब से? एक अप्रैल से आपकी आवेदन स्टार्टिंग हो जाएगी। चलिए मैं थोड़ा इसको और बड़ा कर लेता हूँ, ठीक। एक अप्रैल से स्टार्टिंग हो जाएगी आवेदन। उसके बाद आवेदन करने की अंतिम तिथि कब होगी, यानी कि लास्ट आप कब तारीख तक कर पाएंगे, तो आप तीस अप्रैल तक यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, यानी कि एक अप्रैल से लेकर के तीस अप्रैल के बीच आपको फॉर्म भरना है, ठीक। उसके बाद देखिए आपको फी पेमेंट कब करना है, तो तीस अप्रैल तक कर देना है। हो सके तो फॉर्म भरने के साथ ही कर दीजिएगा जो इसका पेमेंट है पैसा, ठीक। एडमिट कार्ड कब आएगा, परीक्षा कब होगा, ये सभी आपको फॉर्म भरने के बाद आपके मोबाइल में एसएमएस आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे फॉर्म का फी कितने लगने वाले हैं, तो देखिए आवेदन शुल्क क्या लगेगा, सामान्य और ओबीसी उम्मीदवारों को चार सौ रुपये, एसटी और एससी उम्मीदवारों को भी चार सौ रुपये, और सभी श्रेणी महिलाओं को भी चार सौ रुपये, यानी सभी को चार सौ रुपये का फी लगेगा, चाहे आप किसी भी कैटेगरी से हों, कोई भी जाति के हों, चार सौ रुपये आपको फॉर्म का फी लगेगा, ठीक। ये चीज़ हो गई। अब हम जानते हैं इसके बाद कि आपकी आयु सीमा कितनी, यानी कि उम्र कितनी होनी चाहिए फॉर्म भरने के लिए। तो आपकी आयु एक सात, एक तारीख सातवां महीना दो हज़ार इक्कीस को कम से कम इक्कीस वर्ष होनी चाहिए, कम से कम इक्कीस वर्ष। एक तारीख सातवां महीना दो हज़ार इक्कीस को कम से कम इक्कीस वर्ष के आप हो जाने चाहिए, और अधिक से अधिक अट्ठाईस वर्ष, इक्कीस से अट्ठाईस वर्ष। लेकिन यहाँ पे S T S C, S T S C और ओबीसी उम्मीदवारों को आयु में छूट दी जाएगी। उसके लिए हम डिटेल में बात करेंगे बाद में। फिलहाल तो बता दूं कि ओबीसी को तीन साल की छूट मिलती है और एस टी एस सी को पाँच साल की, ठीक। ये चीज़ हो गई। उसके बाद हम उसके बारे में बाद में बात करेंगे। और देखिए आयु की गणना आपकी यहाँ पे लिख दी है एक सात उन्नीस सौ तिरानवे से लेकर के एक सात दो हज़ार के बीच अगर आपका जन्म है तभी आप यहाँ पे फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे जनरल उम्मीदवारों के लिए। लेकिन एस टी एस सी और ओबीसी उम्मीदवारों को आयु में छूट दी जाएगी तीन साल और पाँच साल की, ठीक है। ये चीज़ हो गई। कुल कितने पोस्ट हैं तो आइए जानते हैं। देखिए कुल यहाँ पे पाँच हज़ार सॉरी नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस पोस्टें हैं, नाइन फाइव थ्री फोर, यानी कि नौ हज़ार चौंतीस पोस्ट है, पंचानवे सौ चौंतीस पोस्ट है टोटल। इतने आदमियों का सिलेक्शन होगा यहाँ पे दारोगा के पद पे, यानी कि सब इंस्पेक्टर के पोस्ट पे। और देखिए यहाँ पे कितने कितने पोस्ट हैं, दारोगा के भी तीन प्रकार के पोस्ट हैं। कौन कौन? पहला है sub inspector SI, sub inspector SI, उसके बाद प्लाटून कमांडर, उसके बाद अग्निशामन अधिकारी यानी कि फायरमैन जिसको बोलते हैं, ये कितने कितने पोस्टें हैं? सब इंस्पेक्टर की पोस्टें हैं नौ हज़ार सत्ताईस, प्लाटून कमांडर की पोस्टें हैं चार चार सौ चौरासी, ठीक, चार सौ चौरासी। उसके बाद जो अग्निशामन है यानी कि फायरमैन के, इसके तेईस पोस्टें हैं, ट्वेंटी थ्री, ठीक। अब देखते हैं यहाँ पे क्वालिफिकेशन आपकी क्या, कितने पढ़े लिखे होने चाहिए। तो एसआई के लिए कितने आप पढ़े लिखे होने चाहिए? किसी भी विद्यालय से, किसी भी यूनिवर्सिटी से आप ग्रेजुएट हैं तो आप यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं, चाहे आप बीए किए हों, बीएससी किए हों या फिर बीकॉम किए हों, आप यहाँ पे फॉर्म भर सकते हैं। बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए, किसी भी विद्या विश्वविद्यालय के, भारत के विश्व में किए हैं तो वो काम नहीं चलेगा, ठीक, इन दोनों के लिए, प्लाटून कमांडर और एसआई के लिए। लेकिन अगर आप यहाँ पे अग्निशामन अधिकारी यानी कि फायर के लिए पोस्ट भरना चाहते हैं, तब आपको क्या होना चाहिए, किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से विज्ञान में, यहाँ पे साइंस केवल बीएससी वालों के लिए ही यहाँ पे जो है फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ट्वेंटी थ्री पोस्ट हैं इसमें, इसमें केवल बीएससी वाले ही अप्लाई कर सकते हैं, ठीक। ट्वेंटी थ्री पोस्ट कौन अप्लाई करेंगे? केवल बीएससी वाले साइंस से। यहाँ पे साफ साफ लिखा है, भारत के किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से विज्ञान में स्नातक की डिग्री, ठीक। उसके बाद आप पोस्टों का विवरण देख सकते हैं, किस किस प्रकार के कितने पोस्टें कहाँ पे बटा गई हैं। सहायक मतलब आम जनरल में है, E W S, O B C, S C, S T और टोटल, ठीक, सारा का सारा देख लीजिए। और आपको जिसमें अच्छा पोस्ट लगता है या फिर जो आपको ज़्यादा पोस्टें लगती हैं जिसमें, उसे आप अप्लाई करने के लिए रेडी हो जाइए। वैसे तो आपके पास अप्रैल तक का समय है, अभी एक महीना सोचने के लिए समय है, अभी मार्च चल रहा है। अब देखिए शारीरिक योग्यता यानी कि आपकी बॉडी की पर्सनैलिटी किस प्रकार होनी चाहिए। तो पुरुष उम्मीदवार के लिए ध्यान दीजिए, पुरुष यानी कि मेल कैंडिडेट, पुरुष उम्मीदवार क्या करना है यहाँ पे देखिए, पुरुष उम्मीदवार के लिए जनरल ओबीसी उम्मीदवार ऊंचाई कितनी चाहिए, एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर, ऊंचाई एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर जनरल और ओबीसी उम्मीदवारों के लिए। सीना कितनी होनी चाहिए, छाती, तो चेस्ट की हम बात कर लें तो 79 से लेकर 84 यानी कि उनासी से चौरासी सेंटीमीटर के बीच होनी चाहिए। और दौड़ आपकी कितनी होनी चाहिए, तो दौड़ आपकी 28 मिनट में 5 किलोमीटर रखिए यार, 4.8 रखा है, यानी कि 5 किलोमीटर आप 28 मिनट में कर लेते हो, 28 मिनट में 5 किलोमीटर, ठीक। उसके बाद हम बात कर रहे थे पुरुष उम्मीदवार जो अनुसूचित जाति यानी कि एसटी और एससी आते हैं, अनुसूचित जाति अब देखिए यहाँ पे क्या है, 160 सेंटीमीटर लंबाई, यानी कि पाँच फुट तीन इंच आपकी लंबाई लगेगी एस टी एस सी वालों की। और सीना रहेगा आपका सतहत्तर से बिरासी, सतहत्तर से बिरासी सेंटीमीटर, सतहत्तर से बिरासी सेंटीमीटर के बीच सीना होना चाहिए बिना फुलाए, ठीक ना। उसके बाद दौड़ आपकी होनी चाहिए 28 मिनट में पाँच किलोमीटर, दोनों की दौड़ सेम है, सिर्फ आपको हाइट में और थोड़ा सा चेस्ट में छूट दिया जाता है। अब महिला उम्मीदवारों को देखिए जो जनरल और ओबीसी उम्मीदवार में आते हैं, महिला उम्मीदवार जो जनरल और ओबीसी में आते हैं उनके लिए लंबाई चाहिए एक सौ बावन सेंटीमीटर, यानी कि पाँच फीट हम बोले तो लंबाई, ठीक। उसके बाद चेस्ट महिलाओं को नहीं नापा जाएगा, मेजर नहीं किया जाएगा, महिलाओं का चेस्ट मेजर नहीं किया जाता है कभी भी। उसके बाद दौड़ आपकी कितनी होगी, 2.4 मिनट में आपकी सोलह, सॉरी 2.4 किलोमीटर होगा यहाँ पे, 2.4 किलोमीटर, यानी कि हम रखें कि अढ़ाई किलोमीटर की दौड़ आपकी 16 मिनट में करना होगा। कितना, अढ़ाई किलोमीटर की दौड़, यहाँ पे 2.4 किलोमीटर लिखा है, यानी कि 2 किलोमीटर और 400 मीटर, यानी कि हम बोले तो अढ़ाई किलोमीटर की दौड़ आपको 16 मिनट में कंप्लीट करना होगा। उसके बाद फिर एस टी एस सी महिलाओं के लिए क्या होगा, एस टी एस सी महिलाओं के लिए जो लंबाई रहेगी एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर और यहाँ पे चेस्ट मेजर नहीं किया जाएगा। यहाँ पे दौड़ आपकी सेम वही रहेगी, अढ़ाई किलोमीटर आपको दौड़ करना होगा सोलह मिनट में। तो ये सारा एक शॉर्ट नोटिफिकेशन है, अभी डिटेल में इसका जो है नोटिफिकेशन नहीं आया है, इसलिए मैं आपको नोटिफिकेशन नहीं दिखा पा रहा हूँ। जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा मैं आपको दिखा दूँगा। और वैसे भी आप फॉर्म के लिए रेडी हैं तो आप तैयारी करना अभी से शुरू कर दें, क्योंकि अप्रैल में आपकी फॉर्म भरना स्टार्टिंग हो जाएगी। तो आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो दूसरों को शेयर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और अन्य दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं। पूरे भारत के लोग अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन छूट केवल यहाँ पे उत्तर प्रदेश वालों को ही मिलेगी। Thank you.